हाय गाइस, कैसे आप सभी लोग। साल की पहली Trekking की शुरुआत हो रही है आज इस Vlog से। आज हम जा रहे हैं, इस वक्त मैं अपने गांव में हूँ Kalpa में, और Kalpa के टॉप पे जाना है। टॉप के बैक साइड में जो snow covered mountain है उसके बैक साइड जाना है। ये मिड जून का टाइम चल रहा है और टेम्परेचर इस वक्त 14 डिग्री सेल्सियस है, 14, और ये दिन का टाइम है। आज मौसम भी ख़राब है, होपफुली की बारिश ना हो तो अच्छा ही रहेगा। जहाँ तक हमें जाना है वो काफ़ी दूर है, तो शायद आज रात को हम कैंपिंग करेंगे। इस वक्त आज के इस ट्रैक में मेरे साथ और 4 लोग हैं, हम टोटल 5 लोग हैं। तो आप लोग को मैं अपने Trekking पार्टनर से मिलाऊंगा। इस वक्त जिस जगह पर मैं हूँ यहाँ की एलिवेशन है 9800 फीट, और मेरे साथ है यहाँ पर दो दोस्त, मेरे दोस्त किशन और मेरे दोस्त अक्षय। दो दोस्त और है, वो आगे निकल चुके हैं। फिलहाल मैं आप लोग को यहाँ से दिखाता हूँ Kinner Kailash का विहंगम दृश्य। गाइस, मेरे पीछे जो आप माउंटेन रेंज देख रहे हो ये है Kinner Kailash रेंज, जिसकी मैक्सिमम एलिवेशन है 6400 मीटर, 21,000 फीट के अराउंड इसकी मैक्सिमम एलिवेशन है। और ये वो रेंज है जो Kalpa की सुंदरता पे चार चांद बिखेरता है। और यही बिल्कुल जो बादलों से ढका है इस वक्त, वहाँ पर है शिवलिंग। जैसे ही बादल हट जाएंगे मैं आपको दूर से दिखाऊंगा शिवलिंग का नज़ारा। यहाँ से जब भी आप इसको दूर से देखते हो तो आपको ऐसा प्रतीत होता है जैसे उसका कलर चेंज हो रहा है। आज या कल में अगर बादल हट जाते हैं तो मैं आप लोग को शिवलिंग का दर्शन यहीं से करवाऊंगा। इस वक्त हम काफ़ी ऊपर आ चुके हैं और Kalpa गांव काफ़ी नीचे रह गए। और यहाँ से मैं आपको Kalpa के आसपास के सुंदर गांव के नज़ारे भी दिखाऊंगा। जैसे कि आप मेरे उस डायरेक्शन में, उंगली की डायरेक्शन में देख रहे हो, वो है बारंग गांव, काफ़ी खूबसूरत गांव। वो जो गांव है सतलुज के उस पार है, बीच में सतलुज नदी बह रही है और दोनों माउंटेन रीजन को डिवाइड कर रही है यहाँ पर। और सामने जो है Kinner Kailash में से जो उस माउंटेन रेंज में से ग्लेशियर का मेल्ट वाटर पिघलता हुआ आप देख सकते हो, वो कैस्केड बह रही है। और बिल्कुल मेरे इस डायरेक्शन में, उंगली के डायरेक्शन में वो है तांगलिंग गांव, यहाँ है पुआरी, और बीच में ये है Kinnaur का सबसे खूबसूरत गांव Kalpa. और Kalpa के बीचों बीच आप देख रहे होंगे वो है Ice स्केटिंग रिंग। अभी भी हमने काफ़ी डिस्टेंस Travel करना है, हमारे दो साथी और है जो आगे निकल चुके हैं, और हमने उस टॉप पे पहुंचना है जो यहाँ से नज़र भी नहीं आ रहा है। जिन रास्तों से होकर के अभी हम चल रहे हैं उसके लेफ्ट और राइट दोनों साइड है apple trees, world famous Kinnauri apple, जिसका हार्वेस्टिंग सीजन होता है अक्टूबर या नवंबर में। और कुछ टाइम के बाद Apple ट्रीज आपको दिखने बंद हो जाएंगे। उसके बाद स्टार्ट हो गए कायल देवदार के पेड़, और एक एलिवेशन के बाद सारे लार्ज ट्री बंद हो जाएंगे ग्रो होना, क्योंकि एक पर्टिकुलर अल्टीट्यूड तक ही लार्ज ट्री ग्रो होती है। उसके बाद स्टार्ट होता है हर्ब्स शर्ब्स और कुछ ग्रासेस। तो आपको मैं पूरा नज़ारा दिखाता चलूँगा आज के इस Vlog में। और यहाँ बैठे हैं हमारे दो Trekking पार्टनर हन्नी और चिंटू।
काफ़ी देर से खाली बैठे थे, हमारे लिए इजी हो जाएगा, कुछ सामान ये भी उठा के चलेंगे अब हमारे साथ। इस वक्त हम Kalpa के खतरनाक बीहड़ों में पहुंच चुके हैं और ऐसे बीहड़ों में बहुत सारे जंगली जानवरों के रहने का खतरा होता है, जैसे Snow लेपर्ड है, भालू है। Snow लेपर्ड के अटैक से तो हम ऐसे भी बच सकते हैं क्योंकि वो इंसानों के ऊपर नॉर्मली अटैक नहीं करता है, पर भालू काफ़ी मूर्ख जानवर है और उससे बचना कभी कभार बहुत मुश्किल हो जाता है, आपकी जान जोखिम में पड़ सकती है। तो इस वक्त भी हमें काफ़ी डिस्टेंस Travel करना है क्योंकि हम एक ऐसी जगह पर आए हैं जहाँ से ना तो गांव दिख रहा है ना इस माउंटेन का पीक दिख रहा है, और हमने पहुंचना है माउंटेन के पीक पर। तो आज रात को हम किसी जगह पर रेस्ट करेंगे, वहाँ पर कैंपिंग करेंगे और नेक्स्ट डे माउंटेन के टॉप पीक के बिहाइंड पहुंच जाएंगे, जो ग्लेशियर से कवर्ड है कई हजारों साल पुराने ग्लेशियरों के बीच में। तो कुछ देर हम यहाँ रेस्ट करेंगे और फिर चलते हैं। इस वक्त हम Kalpa कंडे पहुंच चुके हैं और आप हमारी खुशी का अंदाज़ा लगा सकते हो कि हमें Kalpa की पहली बर्फ़ की चोटी दिखाई पड़ी है। हमें कल उसके बैक साइड जाना है, वहाँ पर एक और चोटी है, वहाँ पर आज से कई साल पुराना ग्लेशियर है, वहाँ जाकर के हम आपको वहाँ का सुंदर नज़ारा दिखाएंगे। इस वक्त हम Kalpa कंडे पहुँच चुके हैं और डेवलपमेंट का अंदाज़ा आप यहीं से लगा सकते हो कि इतनी हाइट पे आने के बाद भी यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिसिटी के पोल्स दिखेंगे। इस वक्त एक हट के पास हम रुके हैं। यहाँ जो सामने आप देख रहे हो ये जितने भी खेत हैं, यहाँ पर फाफड़ा बीज है। फाफड़ा काफ़ी हाईली प्रोटीनिशियस एक मेडिसिनल प्लांट है जिसका आटा बनता है, काफ़ी महंगा होता है, 150 to 200 rupees पर केजी होता है उसका आटा। तो कई सालों से यहाँ के लोग उसको खाते आ रहे हैं और बिल्कुल ये जितने भी आपको खेत दिख रहे हैं सामने, सब में फाफड़ा बीज रखा है और यहाँ से आपको सुंदर नज़ारा दिखेगा Kinner Kailash का। यहाँ से थोड़ी सी और डिस्टेंस पे हम चढ़ेंगे ऊपर की ओर। आज रात को हम वहीं पे कैंपिंग करेंगे और कल सुबह हम निकल पड़ेंगे ग्लेशियर की ओर। बहुत ही ठंडा पानी है ये, ग्लेशियर का मेल्ट वाटर है, आप देख सकते हो बिल्कुल क्लियर वाटर है ये, टॉप पीक से आ रहा है और आसपास के सभी गांव में डिस्ट्रीब्यूट होता है ये पानी। ये पानी यहाँ के लोग इरिगेशन पर्पस के लिए और पीने के पर्पस के लिए यूज करते हैं। काफी ठंडा पानी है। जैसे जैसे हम ऊपर की ओर बढ़ रहे हैं तापमान में काफी गिरावट आ रही है। आज सुबह जब हम Kalpa से चले थे तो टेम्परेचर अराउंड 14 डिग्री सेल्सियस था, तो आज नाइट को काफी चैलेंजिंग रहेगा क्योंकि temperature around 0 to 5 degree Celsius के बीच रहेगा, क्योंकि हम ग्लेशियर के काफी करीब हो गए और नाइट आज रात का काफी चैलेंजिंग रहेगा हमारे लिए।
इस वक्त हम चाखा पहुंच चुके हैं। चाखा Kalpa के बिल्कुल टॉप पे और ये पवित्र स्थल माना जाता है। यहाँ से पानी की धारा पूरे साल भर बहते रहती है। जब कभी पानी की कमी होती है तो लोग यहाँ पर देवी देवता लेकर आते हैं और इस स्थान पर पूजा पाठ करते हैं और इस एरिया को पवित्र करते हैं। आप देख सकते हैं इसकी चारों ओर फेंसिंग किया गया वॉल से, ताकि किसी प्रकार की कोई भी अनइवन एक्टिविटी यहाँ पर कोई ना करे और ना ही हो। और साथ ही आप यहाँ से देख सकते हो Kalpa के टॉप का Snow covered mountain. कल सुबह हम उसके पीछे जाएंगे। हमें एक ऐसी जगह मिली है जहाँ हम कैंपिंग कर सकते हैं आज रात के लिए। यहाँ हम टेंट लगाएंगे, यहाँ सामने पत्थर के पास हम खाना बनाएंगे। और बिल्कुल यहाँ पे है मेरे राइट साइड में ग्लेशियर का मेल्ट वाटर। और यहाँ से आपको मैं सुबह दिखाऊंगा Kinner Kailash का बहुत ही सुंदर नज़ारा। फिलहाल आप इसका शाम का नज़ारा आप देख सकते हो, सनसेट का। ये आज पूरे दिन ये बादलों से ढका रहा है, जिस वजह से मैं आपको शिवलिंग का नज़ारा दिखा नहीं पाया। आज रात के खाने का इंतजाम करना है तो हमने कैंपिंग एक ऐसी जगह पे की है जहाँ पे हमें इजीली सूखी लकड़ियाँ मिल सके। हमारा कैंप उधर है और यहाँ कुछ लकीली सूखी लकड़ियाँ मिली हमें। यहाँ से ऊपर आप देखोगे तो लकड़ियाँ ना के बराबर है, क्योंकि लार्ज ट्री हाई अल्टीट्यूड पे ग्रो नहीं होती है। तो एक ऐसे अल्टीट्यूड पे आ चुके हैं जहाँ से ट्रांजिशन स्टार्ट होता है, ट्री अब ग्रो नहीं होती है। और यहाँ से ऊपर हर्ब, श्रब्स, ग्रासेस और सारे के सारे मेडिसिनल प्लांट्स यहाँ से ऊपर आप देख पाओगे। हमारे गैंग में कुछ वेजिटेरियन लोग भी हैं और कुछ नॉन वेजिटेरियन भी है, तो हम दोनों तरह का डिश बना रहे हैं। और जो नॉन वेजिटेरियन है उनके लिए स्पेशली लोकल बकरे का मटन लेकर आए हम, और जो वेजिटेरियन है उनके लिए पनीर है। आप देख सकते हो बादल धीरे धीरे हट रहा है, शायद कल बारिश होने के आसार कम है। कल का नज़ारा काफ़ी सुंदर रहेगा। इससे पहले कि रात हो, हम चाह रहे हैं कि खाना जल्द से जल्द बन जाए और हम अपने टेंट में चले जाएं।
रात के लगभग 11 बज चुके हैं, हम सब अपने टेंट में आए हैं। बारिश होना स्टार्ट हो गई है और आग अभी तक जली है। आग जलाने का फायदा यह है कि जंगली जानवर हमारे से दूर रहेंगे। इस एरिया में Snow लेपर्ड और भालू का काफ़ी आतंक है। अभी हाल ही में लगभग 4 महीने पहले ही पड़ोस के किसी गांव के आदमी के ऊपर भालू ने अटैक कर दिया था। बड़े मुश्किल से उसकी जान बच पाई है। आज का हमारा एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। नेक्स्ट एपिसोड में आप सभी देखेंगे कि कैसे हम इस जगह से Kalpa के snow covered mountain तक पहुंचते हैं। अगर मौसम ने साथ दिया तो उसके पीछे हजारों साल पुराने ग्लेशियर तक हम पहुंचने की कोशिश करेंगे। अगर आप उस एपिसोड को देखना चाहते हो, आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।